नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। जी हां दोस्तों, आपको यहां पर देखने को मिलेंगी आज दिन भर की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचारों के रूप में। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, सबसे पहले इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर दे दीजिए। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। यूपी बजट 2024, कुंभ 2025 के लिए 2600 करोड़ रुपए का बजट, अयोध्या के लिए भी योगी सरकार ने खोला खजाना। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार ने वित्त वर्ष 2024-25 के लिए बजट में सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित करने और उसे आगे बढ़ाने पर खास जोर दिया है। सरकार ने बजट में अगले साल होने वाले कुंभ के लिए 2600 करोड़ रुपए के आवंटन का प्रस्ताव दिया है। वहीं दोस्तों, अयोध्या के विकास के लिए भी उल्लेखनीय बजट का प्रावधान किया गया है। वित्त मंत्री सुरेश कुमार खन्ना ने सोमवार को विधानसभा में वित्त वर्ष 2024-25 के लिए प्रस्तावित बजट अनुमानों को पेश करते हुए कहा कि बजट में महाकुंभ 2025 के आयोजन के लिए नगर विकास विभाग की मद में 2500 करोड़ और सांस्कृतिक विभाग की मद में 100 करोड़ रुपए का आवंटन करने का प्रस्ताव है। इसके बाद दोस्तों अगली खबर, बेजबॉल के कारण हारे अंग्रेज, 399 के टारगेट में लगातार अटैक किया, दो सेशन में गंवाए 9 विकेट, सीरीज एक एक से बराबर। जी हां दोस्तों, भारत ने इंग्लैंड के खिलाफ 5 टेस्ट मैचों की सीरीज के दूसरे मुकाबले में 106 रनों की जीत दर्ज करी है। इस जीत से सीरीज एक एक की बराबरी पर आ गई है। दोस्तों, विशाखापट्टनम में इंग्लिश टीम को अपने ही बेजबॉल अप्रोच के कारण हार का सामना करना पड़ा। बेजबॉल आक्रामक बल्लेबाजी की रणनीति है जिसे इंग्लिश टीम के चीफ कोच ब्रेंडन मैकुलम के निकनेम बेज पर बनाया गया है। तीसरे दिन के खेल के बाद एंडरसन ने कहा था कि हम वैसा ही खेलेंगे जैसा हम पिछले 2 साल से खेल रहे हैं, हम जीते या हारे यह मायने नहीं रखता क्योंकि हम हर मैच को जीतना चाहते हैं, फिर टारगेट 600 रन ही क्यों ना हो। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। झारखंड में चपई फ्लोर टेस्ट में हुए पास, पक्ष में 47, विरोध में 29 विधायक, भाजपा, झामुमो और निर्दलीय से एक एक एमएलए गैर हाजिर रहा। जी हां दोस्तों, झारखंड में चंपई सोरेन सरकार ने विश्वास मत जीत लिया है। 5 फरवरी को करीब 2 बजे हुई वोटिंग के पक्ष में 47 तो विपक्ष में 29 वोट पड़े। भाजपा, झारखंड मुक्ति मोर्चा, झामुमो का एक एक विधायक और एक निर्दलीय गैर हाजिर रहे। वहीं निर्दलीय सरयू राय सदन में थे लेकिन वोटिंग नहीं की। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने विश्वास मत का प्रस्ताव पेश किया था। स्पीकर ने इस पर चर्चा के लिए 1 घंटे 10 मिनट का समय निर्धारित किया था। इस दौरान मुख्यमंत्री चंपई सोरेन, पूर्व सीएम हेमंत सोरेन, नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी, कांग्रेस नेता आलमगीर आलम और आजसू के सुदेश महतो ने बात रखी। इसके बाद दोस्तों अगली खबर, ये लोकतंत्र की हत्या है। चंडीगढ़ मेयर चुनाव मामले पर सुनवाई करते हुए रिटर्निंग ऑफिसर पर भड़के सीजेआई। जी हां दोस्तों, चंडीगढ़ मेयर चुनाव को लेकर सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई हुई। चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की अगुवाई में 3 जजों ने मामले को सुना। चीफ जस्टिस ने प्रिजाइडिंग ऑफिसर का वह वीडियो भी देखा जिसमें वह वोटों को कथित रूप से रद्द कर रहे हैं। सीजेआई ने कहा कि यह लोकतंत्र का मजाक है, जो कुछ हुआ उससे हम सब स्तब्ध हैं। सीजेआई ने कहा कि हम इस तरह लोकतंत्र की हत्या की इजाजत नहीं दे सकते। सीजेआई ने चुनाव का पूरा वीडियो पेश करने को कहा, साथ ही नोटिस भी जारी किया। वहीं दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने चंडीगढ़ मेयर चुनाव को चुनौती देने वाले कुलदीप कुमार की याचिका पर नोटिस जारी किया। आपको बता दें पूरा रिकॉर्ड पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार के पास शाम 5 बजे तक सभी दस्तावेज और सभी वीडियो प्रूफ के साथ रखा जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगली खबर, राहुल गांधी ने चलाई 200 किलो कोयले से लदी साइकिल, बोले आदिवासियों की सरकार बीजेपी को स्वीकार नहीं, एक साथ खड़े हुए तो सरकार बच गई। जी हां दोस्तों, झारखंड में कांग्रेस की Bharat jodo nyay yatra का चौथा दिन है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने सोमवार को अपनी यात्रा की शुरुआत रामगढ़ के महात्मा गांधी चौक से की। इस दौरान राहुल गांधी ने साइकिल पर कोयला ले जा रहे युवाओं से मुलाकात की। रांची में जनसभा को संबोधित करते हुए राहुल गांधी ने कहा कि झारखंड में आपकी सरकार को क्यों हटाया गया, क्योंकि यहाँ आदिवासियों की सरकार थी जो बीजेपी को स्वीकार नहीं, लेकिन हम लोग एक साथ खड़े हुए तो सरकार बच गई। केंद्रीय जांच एजेंसियों का इस्तेमाल करके लोकतंत्र पर अटैक किया जा रहा है और जनता की आवाज को दबाया जा रहा है। हमारा गठबंधन लोकतंत्र की आवाज को कभी दबने नहीं देगा। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। शंकर महादेवन और जाकिर हुसैन के बैंड ने जीता ग्रैमी अवार्ड। This moment बना बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम। बांसुरी वादक राकेश चौरसिया को दो अवार्ड। जी हां दोस्तों, भारतीय गायक शंकर महादेवन और तबला वादक जाकिर हुसैन को ग्रैमी अवार्ड मिला है। जहां जाकिर ने तीन कैटेगरी में यह अवार्ड अपने नाम किया, वहीं शंकर महादेवन को अपने बैंड शक्ति के एल्बम this moment के लिए बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम की कैटेगरी में ग्रैमी मिला। इस एल्बम में कुल आठ गाने हैं। इस बैंड में शंकर महादेवन, जाकिर हुसैन, वी सेल्वा गणेश और गणेश राजगोपालन जैसे कलाकार साथ काम करते हैं। इस बैंड के अलावा बांसुरी वादक राकेश चौरसिया ने भी दो ग्रैमी अवार्ड अपने नाम किए। इस तरह कुल मिलाकर छियासठवें ग्रैमी अवार्ड में पांच भारतीय कलाकारों को ग्रैमी मिला है। इसके बाद दोस्तों अगली खबर, अरविंद केजरीवाल के काफी फॉलोअर्स हैं। दिल्ली हाईकोर्ट से सीएम अरविंद केजरीवाल को लगा झटका, केस रद्द करने से किया इनकार। जी हां दोस्तों, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को दिल्ली हाईकोर्ट से झटका लगा है। दिल्ली हाईकोर्ट ने केजरीवाल द्वारा यूट्यूबर ध्रुव राठी के यूट्यूब वीडियो को दोबारा ट्वीट करने पर दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल के खिलाफ दायर आपराधिक मानहानि के मामले को रद्द करने से इनकार कर दिया। दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा कि मानहानिकारक सामग्री को रीट्वीट करना मानहानि के समान है। दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा कि केजरीवाल के काफी फॉलोअर्स हैं और वह वीडियो को दोबारा ट्वीट करके परिणामों को समझते हैं। जस्टिस स्वर्ण कांता शर्मा ने मामले में अरविंद केजरीवाल को तलब करके निचली अदालत के आदेश को बरकरार रखा। एकल न्यायाधीश ने कहा कि केजरीवाल के ट्विटर पर कई फॉलोअर्स हैं और यह वीडियो को रीट्वीट करके नतीजों को समझते थे। कोर्ट ने कहा कि अपमानजनक सामग्री को रीट्वीट करना मानहानि के समान है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, तीन राज्यों में भारी बर्फबारी, हिमाचल में 645 सड़कें बंद, कश्मीर के पहलगाम में तापमान माइनस ग्यारह डिग्री, यूपी एमपी बिहार में तेज बारिश हुई। जी हां दोस्तों, देश के उत्तरी राज्यों में बर्फबारी और ठंड का असर जारी है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और लद्दाख में बीते चार दिनों से बर्फबारी हो रही है। यहां आज और कल के लिए भी अलर्ट जारी किया गया है। हिमाचल प्रदेश में बर्फबारी से चार नेशनल हाईवे समेत छह सौ पैंतालीस सड़कें बंद है। चिरगांव में पैंतीस सेंटीमीटर और मनाली में तेईस सेंटीमीटर बर्फबारी दर्ज की गई। इससे पानी और बिजली की सप्लाई भी प्रभावित हुई है। वहीं दोस्तों जम्मू कश्मीर के पहलगांव में शनिवार रात को माइनस तापमान माइनस में ग्यारह डिग्री पहुंच गया। उधर मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार में सुबह बारिश हुई। मौसम विभाग के मुताबिक तीन राज्यों में कल भी बारिश की संभावना है। इसके अलावा सिक्किम में आज ओले गिरने का अलर्ट है। दक्षिण के राज्यों में आज मौसम साफ रहेगा। इसके बाद दोस्तों अगली खबर, मनीष सिसोदिया को मिली कोर्ट से बहुत बड़ी राहत, नियमित जमानत से पहले अदालत ने दिया यह आदेश।
जी हाँ दोस्तों, नियमित जमानत से पहले आम आदमी पार्टी नेता मनीष सिसोदिया को मिली बहुत बड़ी राहत मिली है। दिल्ली शराब नीति मामले में आरोपी मनीष सिसोदिया को पत्नी से मिलने की इजाजत मिल गई है। राउज एवेन्यू कोर्ट ने मनीष सिसोदिया को हफ्ते में एक दिन पुलिस हिरासत में पत्नी से मुलाकात करने की इजाजत दी है। राउज एवेन्यू कोर्ट मनीष सिसोदिया की नियमित जमानत पर 12 फरवरी को सुनवाई करेगा। आम आदमी पार्टी नेता मनीष सिसोदिया ने अपनी बीमार पत्नी से पुलिस हिरासत में हफ्ते में दो दिन मुलाकात करने की इजाजत मांगी थी। इसके बाद दोस्तों अगली खबर, पूनम पांडे की मुश्किलें बड़ी, एक्ट्रेस के खिलाफ कई शिकायतें दर्ज, सर्वाइकल कैंसर के नाम पर मौत की झूठी खबर फैलाने का है आरोप। जी हां दोस्तों, मौत की झूठी खबर फैलाने पर पूनम पांडे के खिलाफ तीन शिकायत दर्ज की गई है। पूनम पांडे के खिलाफ पहली शिकायत की मांग एडवोकेट अली कासिम खान देशमुख ने की। इसके बाद all Indian cine workers association ने भी एक्ट्रेस के खिलाफ कानूनी कार्यवाही की मांग की है। अब दोस्तों social media influencer Faizan Ansari द्वारा पूनम पांडे के खिलाफ तीसरी लिखित शिकायत दर्ज कराई गई है। इसके बाद दोस्तों अगली खबर, चुनाव प्रचार और रैलियों में बच्चों की नो एंट्री, इलेक्शन कमीशन की सियासी दलों को सख्त गाइडलाइन। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव से पहले निर्वाचन आयोग ने सोमवार को राजनीतिक दलों से कहा है कि वे पोस्टर एवं पर्चों सहित प्रचार की किसी भी सामग्री में बच्चों का इस्तेमाल किसी भी रूप में न करें। राजनीतिक दलों को भेजे परामर्श में निर्वाचन आयोग ने दलों और उम्मीदवारों की ओर से चुनावी प्रक्रिया के दौरान किसी भी तरीके से बच्चों का इस्तेमाल किए जाने के प्रति अपनी कतई बर्दाश्त नहीं करने की नीति से अवगत कराया। आयोग ने कहा कि नेताओं और उम्मीदवारों को चुनाव प्रचार गतिविधियों में बच्चों का इस्तेमाल किसी भी तरीके से नहीं करना चाहिए, चाहे वे बच्चे को गोद में उठा रहे हो या वाहन में या फिर रैलियों में बच्चे को ले जा रहे हो। इसके बाद दोस्तों अगली खबर, गुजरात में हेट स्पीच देने वाला धर्मगुरु मुंबई से गिरफ्तार, समर्थकों ने थाना घेरा, पुलिस ने लाठीचार्ज किया, हिंदू संगठनों की शिकायत पर कार्यवाही। जी हां दोस्तों, भड़काऊ भाषण केस में आरोपी मुफ्ती सलमान अजहरी को रविवार को गुजरात एटीएस दो दिन के ट्रांजिट रिमांड पर जूनागढ़ ले गई। मौलाना पर इकतीस जनवरी को जूनागढ़ में एक कार्यक्रम के दौरान भड़काऊ भाषण देने के आरोप में हिंदू संगठनों ने केस दर्ज करवाया था। गुजरात एटीएस ने मुंबई की एक अदालत में मुफ्ती सलमान अजहरी की रिमांड मांगी थी। कोर्ट ने रविवार शाम को दो दिन की ट्रांजिट रिमांड मंजूर कर ली। इसके बाद कानूनी प्रक्रिया पूरी करने के लिए उसे घाटकोपर पुलिस थाना लाया गया था। रात एक बजे मौलाना के हजारों समर्थकों ने उसकी रिहाई के लिए घाटकोपर थाने का घेराव किया। हंगामा बढ़ता देख पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा। रात दो बजे गुजरात एटीएस मौलाना को लेकर जूनागढ़ रवाना हो गई, लेकिन पुलिस अभी जूनागढ़ पहुंची नहीं है। फिलहाल एटीएस के अहमदाबाद ऑफिस में मौलाना को रखा गया है। इसके बाद दोस्तों अगली खबर, सीबीआई ने यूट्यूबर दीप्ति के खिलाफ चार्जशीट दायर की। श्रीदेवी की मौत पर सनसनीखेज दावों का समर्थन करने के लिए फर्जी दस्तावेज तैयार किए थे। जी हां दोस्तों, यूट्यूबर और सेल्फ डिक्लेयर्ड इन्वेस्टिगेटर दीप्ति के खिलाफ चार्जशीट दायर की गई है। दीप्ति ने अपने चैनल के वीडियो पर यह दावा किया था कि श्रीदेवी के निधन से जुड़े मामले में भारतीय और यूएई सरकार ने कुछ फैक्ट्स छुपाए थे। मुंबई की रहने वाली वकील चांदनी शाह ने दीप्ति के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई। अब सीबीआई ने शिकायत के जवाब में चार्जशीट फाइनल की है। दरअसल दोस्तों, पीटीआई के मुताबिक रविवार को सीबीआई अधिकारियों ने कहा कि यूट्यूबर दीप्ति ने अपने दावों के समर्थन में पीएम मोदी और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह सहित अन्य ऑफिशियल्स के जाली पत, जाली पत्रों का प्रमाण दिया। दरअसल दीप्ति ने सुशांत सिंह राजपूत के निधन पर भी सनसनीखेज आरोप लगाए थे। सुशांत का निधन 2020 में हुआ था। दीप्ति ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर श्रीदेवी और सुशांत सिंह राजपूत के निधन पर टिप्पणी की थी।
तो दोस्तों यह थी अभी तक की तमाम बड़ी खबरें। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें, साथ ही कमेंट करके बताइए कि आप कौन से राज्य में निवास करते हैं, ताकि आने वाले वीडियोस में हम आपके राज्य की खबरें प्रमुखता से दिखा सकें। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।